ये बात है आईरलेंड के डब्लिन शेर की जहां पर एक लड़की सड़क पर कहीं जा रही थी और वो रास्ते में अपने मॉम को फोन करके ये बताती है कि वो जल्बी ही घर आने वाली है कि तबी इस लड़की को सड़क पर पड़ा एक फोन दिखाई देता है जिस पर किसी का कॉल आ रहा था वो लड़की फोन को उठाने जाती है लेकिन सड़नली पीछे से कुछ लोग आते हैं और उससे किड्नेप कर लिया जाता है और फिर किड्नेपर्स उसे वेन में भर कर कही पर ले जाते हैं अब सीन चेंज होता है और एक रूम में आता है जहां पर यह लड़की पड़ी हुई थी और जब यह नीन से उठती है तो यह देखती है कि यहां पर दो और लड़किया केद हैं जिनके नाम थे लीली और एलीसन और जिस लड़की को जस्ट अभी-भी यह यहां पर लाय गया था उसका नाम था कायरा फिर यहां पर किड्नेपर आता है और सभी को यहां के रूल से समझाता है कि यहां से ना भागना है ना चिलाना है और बस चूप-चाप पड़े रहना है और अगर किसी ने भी यहां से भागने की कोशिश की यह ज़्यादा चिल है कि यहां पर पहले तीन और लड़किया थी जिनने यहां से ले जाए गया और उन्हें बस उस लड़की की चिकने की आवाजा सुनाई दी इन सभी लड़कियों के हाथ और पेर दोनों बंदे हुए थे यह ठीक से चल भी नहीं सकती थी कायरा जैसे तेसे खड़की तक जाती है और वहां से बाहर जाकती है तो वह देखती है कि खड़की के बाहर पुलिस वाले खड़े हैं कायरा खड़की से पुलिस वाले को आवाज लगाती है उसका ध्यान अपनी और खीचने के लिए लेकिन पुलिस वाला उसे हाथ दिखाता है और वह यहां से चला जाता है मतल में यहाँ पर क्या किया जाता है यह किसी को भी नहीं पता और यह तीनों लड़कियां बहुती जड़ा डरी हुई थी और इन में से सबसे ज़्यादा डरी हुई थी तो वो थी एलिस जो की एक बहुती मासुम लड़की थी वे सभी लड़कियां बंदी हुई थी और वो यहा काते है जो कि एंयमल के बरतन में था और ये तीनों लड़कियां यानोर जीसे ही घाना काती है और इनके साथ में जानुर जीसा ही ट् outreach होता है फिर कायरा को वाश्रुम जाना था और वो किड्नेपर से वाश्रुम जाने को बिलाख के लिए जहां कायरा एक रूम से आती हुई रेड लाइट को देखती है और यहीं था रेड रूम फिर यहाँ पर कायरा के फ्लेश बेक को दिखाया जाता है जब कायरा अपने घर से निकल रही थी पार्टी के लिए वो एक पार्टी में जाती है जहाँ पर उसकी मुलाकाद एक लड़के से होती है जिसके साथ वो पार्टी में ही मेक आउट करती है पब्लिक प्लेस में एसी वेसी हरकत करते हुए उन्हें कलब का बाउंसर देख लेता है और वो कायरा को पार्टी से बाहर निकाल देता है पर उसका डैड उसको ये बोलता है कि किसी भी लड़की को कोई भी मारे नहीं और उन्हें पीटा ना जाए। उन सभी लड़कियों को बिल्कुल परफिक्ट रखा जाए। क्योंकि जितनी ज़्यादा वो खुबसूरत दिखेगी उतनी ज़्यादा उनकी वैल्यू पर ये सारी बाते अपने आदमियों को समझाता है कि लड़कियों को मारे पीटे नहीं। उन्हें अच्छे से रखें जितनी ज़्यादा वो परफिक्ट रहेगी उतनी ज़्यादा उनकी कीमत होगी। जब किड़नेपर और उसके आदमी बाते कर रहे थे तो कायरा और बाक लगन को निकाल कर ब्लेक मार्केट में बेचा जाए क्योंकि जिन भी लड़कियों को यहां से ले जाया गया है उन्हें उनकी तेज चीके सुनाई दिये वो भी कई घंटों तक जिसके बाद में हम यह देखते हैं कि किड़नेपर का डेड और उसकी वाइफ किड़नेपर को एक घंटे के अंदर शो चालू करने को कहते हैं जहां पर हम यह देखते हैं कि कई अलग-अलग कंट्रीज के लोग अपने अपने लेप्टोप या फिर टेबलेप पर लॉग इन करते हैं फिर लिली किड़नेपर से सिगरेट की डिमांड करती है और जैसे किड़नेपर प्रोटकास्ट किया जाता है यहां पर वीवर्स को बायर्स केते हैं जो कि ऑनलाइन बीडिंग करते हैं जो बायर सबसे ज़्यादा अमाउंट देकर बीडिंग को जित लेता है उसके हिसाब से ही टॉर्चर की मेथड डिसाइट की जाती है कि कैसे लड़की को टॉर्चर कि जाएगा और यह सब इंटरनेट पर डार्क वेब पर होता है ताकि किसी को बीड्रेस नहीं किया जा सके यह बायर काफी जदा अमीर लोग होते हैं जो की अपनी फ्रस्टेशन को रेड रूम पर निकालते हैं और फिर इस रेड रूम में टॉर्चर का खेल शुरू होता है यहांपर एक लड़की बेड से बंदी हुई थी और उसे ऑनलाइन डाक वेब पर दिखाय जा रहा था जहांपर उसकी बीडिंग होती है और जैसे ही बायर बीडिंग जीत जाता है तो उसकी टॉर्चर की मेथड डिसाइड होती है जिसके बाद में यहांपर एक आदि में और उस लड़की के उपर चड़कर उसके चेहरे पर तब तक मुख्य मारता है जब तक कि उसकी मौत न हो जाए वो आदमी बायर के कहे अनुसार उसे इतना मारता है इतना मारता है कि उसकी मौत हो जाती है और सारे बायर्स इस शो को इंजोय करते हैं इन में से कुछ बायर्स तो ऐसे होते हैं जीने अपनी पत्नी से ज़्यादा मज़ा इन डेड डूम के टॉट्चर्स को देखने में आता है और इस लड़की की मौत के साथ में ही ये शो यही पर कत्म हो जाता है यहाँ पर यह तीनों लड़की बहुत ज़्यादा डरी हुई थी कायरा भागने का प्लान बनाती है लेकिन एलिस इतनी ज़्यादा डरी हुई थी कि उसे यह लगता है कि अगर भागते समय वह पकड़ा गई तो उसके साथ न जाने क्या-क्या होगा लेकिन कायरा जैसे तेसे सभी को भागने के लिए मना लेती है और यह रात को प्लान बनाते हैं यहाँ से भागने का जैसे ही आदी रात होती है और किड़नेपरस और बाकी के लोग सो रहे होते हैं तो ये तीनों लड़की खिड़की के पास जाती है और कायरा जैसे तेसे इस खिड़की को खुलने में काम्याब हो जाती है लीली सबसे पहले खिलके से बाहर आती है और वो जैसे ही जमीन पर जम्प मारती है तो नीचे जमीन पर नुकीले कीले बिची हुई थी जो कि लीली के हाथों और पेरों में धस जाती है लीली की चीखने की आवाज को सुनकर किड्नेपर और उसके आदमी वहाँ पर पोच्छती है तो ये देखते हैं कि लीली पड़ी हुई है और उसके हाथों और पेरों में कीले गुसी हुई है वे लिली को उठा कर अंदर लाते हैं और वो उसके हातों और घुटनों से एकक करके कीले निकालते हैं जिसमें लिली को बहुत ज़्यादा दर्ड होता है जिसके बाद में लिली की इंडरेसिंग की जाती है और उसे वापस से उसके कामरे में छोड़ दिया जाता है जब किड इनुसन्ट लडगी थी किद्नैपर की मौम्म के अनुसर अब बारी थी ऐल्स की ऐल इसको जब दस्ती उसके कमडे से खिश कर लाय जाता है उसे डेर्ड डूम में बांध दिया जाता है। अब यहां पर डेर्ड रूम के शो के जीतेगा एलिस के उपर बड़े बड़े अमाउंड की बीडिंग होती है जिसमें एक बायर जीत जाता है और अब उसी के अकॉर्डिंग एलिस के टॉर्चर की मेथड होने वाली थी ये बायर इतना ज्यादा संकी था कि अपनी होड बीवी को भी टाइम नहीं देता था और अ खैमर से मारते हैं जब तब कि उसके घुटने तूट नहीं जाते हैं और उसके पेरों से उसकी हड्या बार नहीं आ जाती एलिस का मो तो सूपर गलू से चिपका हुआ था वो चीक भी नहीं पा रही थी लेकिन जैसे जैसे वो चीक नहीं कोशिश करती है तो उसके होट लेकिन बायर एलिस की इस मेथट को नहीं देख पाता क्योंकि उसका नेट बंद हो जाता है पावर कट होने के कारण एलिस का बायर ये शो मिस कर देता है और बहुत जदा फस्टेट हो जाता है क्योंकि उसका बहुत बड़ा अमाउंट एलिस पर लगा हुआ था यहां पर करने वाला आदमी धीरे-धीर एलस के शरीर की चम्डी निकालता है और उसकी बॉड़ी के पार्ट को काट-काट कर बाहर निकालकर केमरे की ओर दिखाता है और फिर इन दी यार हैं लेकिन उससे इस शो में कोई लड़की नहीं बलकि एक छोटा बच्चा चाहिए जिसके लिए ये किड्नेपर राजी हो जाता है और वो चार मिलियन डॉलर के लिए इस बच्चे को टॉर्चर करने के लिए भी रेडी थे फिर जल्दी किड्नेपर एक बच्चे को खेर के लिए निकलते हैं किड्नेपर का बॉस यही पर था कायरा और लिली के पास में कायरा किड्नेपर से उसकी गंच छुडाने की कोशिश करती है और इस लड़ाई में कायरा से किड्नेपर की गंच चल जाती है और वो सीधा लिली के शरीर में जाकर गुशती है जिससे क वेपसाइट को ऑपरेटर था और उसे भी यहां पर किडम करकर ही लाए हुआ था चूकि उसे ही ये पता था कि डार्क वेप की वेबसाइट को कैसे ऑपरेट किया जाता है इधर ये Kidnapper एक बच्चे को पकड़ कर ला चुके थे लेकिन कायरा दोनों Kidnapper को गोली समार कर बच्चे को बचा लेती है और वो उसे कार में बेठा कर यहां से बाहर भागने की कोशिश करती है वो बस कार स्टार्ट करी रही थी कि तबी किड्नेपर का बोस उसके चेहरे पर एक एकसे से अटेक करके कायरा को यही पर निप्टा देता है किड्नेपर कायरा को खत्म करता है और किड्नेपर को वेबसाइट को ओपरेटर एक गन से शूट करके उला देता है जिसके बार में operator बच्चे को drive करके share ले जाता है और उसे रास्ते में ही छोड़कर चला जाता है जब boss यानि की kidnapper के dead को ये पता लगता है कि सब मारे गए हैं और red room खत्म हो चुका है तो boss एक लड़की को call करता है जो कि एक दूसरा ही red room चला रही थी जिसमें लड़की को नहीं बलकि लड़के को torture किया जा रहा था जिससे boss रिक्वेस्ट करता है कि उसका red room बंद हो गया है और वो एक हफ़ते के बाद में ही चाल होगा तो दोस्तों ये movie based day red room के उपर यहाँ पर कायरा को सड़क से kidnap करकर उठा लिया जाता है और कायरा को पता लगता है कि वो एक अलगी देश में है जहाँ पर और भी कई सारी देशों की लड़किया मुझूद है और इन सबी को यहाँ पर red room के लिया लाया गया है red room एक dark web platform होता है जहाँ पर लड़कियों को live torture किया जाता है और बायरस को दिखाया जाता है red room का मतलब लाल कलर का कमरा नहीं होता बलकि यह एक platform होता है जो की dark web पर चलता है जिसे अलग-अलग देशों के लोग देखते हैं और वो उनकी according यहाँ पर लोगों को torture करते हैं यहाँ पर पहले लड़कियों को online दिखाया जाता है जिसके बार में सबी उसके ओपर bidding करते हैं और जो भी व्यक्ति इस bidding को जित लेता है तो उसकी method से ही उस लड़की को torture किया जाता है दोस्तो वेसे तो ही माना जाता है कि रेटरूम असली में भी डार्क वेप पर operate होते हैं और इनकी deal होती है क्रिप्टो करन्सी में क्योंकि क्रिप्टो करन्सी को trace नहीं किया जा सकता रेटरूम से लेटेड बहुत सारे वीडियोस आपको online यूट्यूब पर मिल जाएंगे जहां पर रेटरूम को detail में बताया है तो दोस्तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करका ज़रूर बताईएगा और अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो subscribe कर लेजिएगा क्योंकि और भी कई सारे वीडियोस हम जल्दी लेकर आएंगे